ओम नमः शिवाय। मैं हूँ ज्योतिषाचार्य KM. सिन्हा और astro tak पर जुड़े हुए सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। देखिए, एक जून 2024 एक ऐसा डेट बनकर आ रहा है जहाँ पर मंगल रुचक नाम के पंच महापुरुषों का निर्माण करेंगे और 12 जून तक जो है कुछ स्थिति इस तरीके से रहने वाली है जिसमें मंगल अपने घर में, शुक्र अपने घर में, शनि अपने घर में, और जब भी तीन ग्रह स्वगृही हो जाते हैं तो स्थिति पहले के रिस्पेक्ट में काफी अच्छी हो जाती है। पहले मैंने आपको बताया था अंगारक दोष, मंगल राहु का अंगारक दोष बना था। बहुत सारे लोगों ने वीडियो देखा था, कमेंट सेक्शन में कमेंट भी किया था। मैंने बोला था इकतीस मई तक आपको बहुत ज्यादा आग लगने की घटनाएं होंगी, हर तरफ आग ही आग होगा, और वही हुआ भी। कई जगह तो टेम्परेचर 50 से ऊपर भी निकल गया। लेकिन ये होना था, हो चुका, अब अच्छे समय स्टार्ट होने वाले। तुला लग्न के जातकों का कैसा बीतेगा ये समय, आइए समझते हैं। देखिए, तुला लग्न के जातकों की अगर हम लोग बात करते हैं तो तुला लग्न में मंगल को डिपार्टमेंट जो है, एक तो द्वितीयेश है, मारक भाव दिया गया है, और एक सप्तमेश है। सप्तमेश मंगल जो है, क्योंकि स्वगृही है, तो आपके दैनिक रोजगार में वृद्धि करने वाले हैं। सबसे पहली चीज है, भले ही शनि की नीच दृष्टि भी पड़ रही है, लेकिन मंगल को यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला है। अपने ही घर में मंगल रहेंगे और मंगल की डिग्री वाइज कैपेबिलिटी जैसे धीरे धीरे बढ़ना प्रारंभ हो जाएगी, आपके पास धन भी बढ़ेगा। लेकिन मारकत्व, मारक ग्रह है, मारक ग्रह है तो मारकत्व को भी बढ़ाएगा, यहाँ पर कारकत्व को कम करेगा, मारकत्व को बढ़ाएगा। लेकिन आपके कार्य व्यवसाय के लिए अति उत्तम रिजल्ट मंगल देवता यहाँ पर देने वाले हैं। मंगल का रिजल्ट ये रहेगा कि थोड़ा एग्रेसिव आप हो सकते हैं, क्योंकि सीधा लग्न पर ही दृष्टि पड़ रही है। अगर हेयर फॉल आपके ज्यादा होते हैं तो यहाँ पर मंगल बहुत ज्यादा हेयर फॉल करेंगे, क्योंकि फर्स्ट हाउस पर ही अग्नि तत्व की उपस्थिति होने लगेगी। इसके अलावा आपका जो लग्नेश है वो स्टार्टिंग में ही अष्टम में रहेगा तो भी परेशानी डेवलप हो सकती है। लेकिन मंगल जो है रोजगार के क्षेत्र में अच्छा रिजल्ट है। जिनको जॉब नहीं मिला था उनके लिए थोड़ी परेशानी जरूर करेगा, लेकिन दैनिक रोज जिनकी ऑलरेडी जॉब लगी है उनके लिए अच्छा है। जिन जो नए जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं उनके लिए अच्छा नहीं है। रीजन क्या है, मंगल की चतुर्थ दृष्टि दसम भाव पे पड़ेगी, जहां पर आपका कार्य व्यवसाय देखा जाता है, और वो नीच दृष्टि है, और नीच दृष्टि पड़ने के कारण कार्य व्यवसाय को लेकर थोड़ी नीचता की अवस्था होना, अर्थात आप पर झूठा ब्लेम लगाया जा सकता है। मेहनत तो आप कर रहे हैं, रिजल्ट कोई और ले जा रहा है, आपके प्रमोशन का रुक जाना, ये थोड़े से टफ हो सकते हैं। उपाय के लिए आपको ओम नमः शिवाय का जाप करना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा वाला क्षेत्र आपका बन रहा है और शंकर भगवान का जाप करना इस समय अच्छे, शंकर भगवान जी के लिए ओम नमः शिवाय का जाप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। मंगल पॉजिटिव चीजें तो बस मैं देख रहा हूँ कि दैनिक रोजगार की जो चीजें हैं वो आपके लिए अच्छी है। धन का यानी फाइनेंस की स्थिति भी ठीक रहेगी, लेकिन कार्य व्यवसाय में राजनीति से गिर जाइएगा तो कार्य व्यवसाय में थोड़ा सा आपको सतर्क होकर चलना चाहिए, नहीं तो परेशानी उल्टा आपको होने लगेगी। एक ही वर्ड कहूंगा कि जो तुला लग्न वाले हैं, चुपचाप अपने काम को करते रहिए, ऑफिस टाइम से जाइए, टाइम से आइए और किसी प्रकार की राजनीति में बिल्कुल इन्वॉल्व मत होइए, नहीं तो उल्टा आप पर ही प्रभाव पड़ने वाला है। अब हम बात करने वाले हैं वृश्चिक लग्न वाले जातकों के लिए मंगल का राशि परिवर्तन कैसा होगा। देखिए, मंगल का राशि परिवर्तन वृश्चिक लग्न वाले जातकों के लिए एक तो लग्नेश भी हैं और साथ में षष्ठेश भी हैं, खुद अपने घर में जाकर बैठ रहे हैं। आपके ऊपर कोई भी लीगल केसेस था सब खत्म इस समय, सारे लीगल केस जो होंगे वो खत्म हो जाएंगे। और साथ में मंगल देवता छठवें भाव में जाकर बैठ के द्वादश को देखेंगे तो एक लंबी दूरी के लिए फिर यात्रा आपकी हो सकती है और ये यात्रा अनुकूल रहेगी, यात्रा करनी चाहिए। जन्म स्थान से अगर आप डिस्टेंस पर हैं तो आपके लिए अच्छा है, अगर आप अपने जन्म स्थान के आसपास हैं तो डिस्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। प्रॉब्लम क्या करने वाला है मैं आप समझिएगा जो मैं बता रहा हूँ, जो वृश्चिक लग्न वाले हैं। मंगल की दृष्टि योग कारक है लग्नेश है, लेकिन मंगल की दृष्टि जो है वो आपके नाइन्थ हाउस पे नीच की पड़ रही है। कर्क में मंगल की क्या होती है, नीच अवस्था होती है और नीच की दृष्टि पितृभाव पर पड़ रही है। तो पिता को किसी प्रकार का ब्लड रिलेटेड कोई परेशानी हो, इन्फेक्शन हो, वो बढ़ सकता है। इस बात का बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। आपके पिता के स्वास्थ्य में किसी प्रकार की परेशानी होना, क्योंकि नवम भाव पिता का होता है, नवम भाव पे नीच दृष्टि डाल रही है तो ऑब्वियसली पिता को ही परेशानी देगा। आपके लक पर कोई काम इस समय नहीं चल सकता है। भाग्य भरोसे कोई भी काम अगर आप करते हैं, शेयर सट्टा में इन्वॉल्व होते हैं वृश्चिक लगन के, तो बिल्कुल आपको सहयोग यहाँ पर नहीं मिलने वाला है। भाग्य के भरोसे कोई काम नहीं होगा, कर्म के भरोसे ही सारे काम आपके बनेंगे और निश्चित रूप से एक लंबी दूरी की यात्रा आपके चार्ट में दिखाई दे रही है। शत्रुओं पर विजय यानी शत्रु हंता योग यहाँ पर बनेगा, शत्रुओं पर विजय होगा, लीगल मामले में आपको सफलता मिलेगी और साथ में जन्म स्थान से लंबी दूरी की यात्रा होना और मंगल यहाँ से द्वादश को तो देखेगा, साथ में लग्न को भी देखेगा, तो पर्सनालिटी डेवलप होगी, चेहरे पे जो सुंदरता है वो दिखाई देगी एक्चुअली में, जो नेचुरल सुंदरता जिसको कहते हैं विदाउट मेकअप, वो आपको दिखाई देगी और साथ में पर्सनालिटी आपकी डेवलप होगी, मान पद प्रतिष्ठा सब कुछ आपका बढ़ने वाला है। तो ये भी आपके लिए काफी अच्छा न्यूज यहाँ पर आने वाला है। तो ओवरऑल सब कुछ ठीक है। मंगल वाले जातक हैं यानी वृश्चिक लग्न में कुछ बस पिता के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा शंकर भगवान से प्रार्थना कीजिए, या अगर बहुत ज्यादा दिक्कत है पिता की, हॉस्पिटल में एडमिट है या परेशानी है, तो आपको महामृत्युंजय का मंत्र जरूर करना चाहिए।
धनु लग्न की बात करते हैं। देखिए, धनु लग्न में मंगल देवता क्योंकि पंचम त्रिकोण के मालिक बन जाते हैं और साथ में द्वादशेश भी बन जाते हैं। ट्वेल्थ हाउस के भी लॉर्ड हैं, फिफ्थ हाउस के भी लॉर्ड हैं। अब ये दोनों हाउस के लॉर्ड होकर ये फिफ्थ हाउस में जाकर बैठ गए। प्रेम प्रसंग को बढ़ा देंगे। विद्यार्थी वर्गों के लिए शिक्षा बहुत मन लगाकर पढ़ेंगे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके पढ़ेंगे, तो टाइम अच्छा है धनु लग्न वाले जातकों के लिए। और धनु लग्न वाले जातकों के लिए सब कुछ ठीक है, लेकिन एक चीज जो मैं बता रहा हूं इसको नोट कर लीजिए। जहां पर बैठ रहे हैं वहां पर आयु पर नीच दृष्टि डाल रहे हैं। जहां पर मंगल जा रहे हैं वहां से आयु को नीच दृष्टि पर डाल रहे हैं। अब क्या मतलब होगा इसका, आप ही कुछ सोचिए। अगर आयु पे नीच दृष्टि डाल रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि आयु को कम करने का कोशिश करेंगे, एक्सीडेंटल योग बनता है हंड्रेड परसेंट। गोचर में जितने भी धनु लग्न वाले जातक हैं उनको एक्सीडेंटल योग बनता है। एक्सीडेंटल योग नहीं होगा तो एक बड़ा नुकसान हो सकता है। शेयर, सट्टा, लॉटरी इत्यादि में बिल्कुल भी समय इन्वॉल्वमेंट आपका नहीं होना चाहिए। विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए अच्छा है, जिनके लव रोमांस वाले लाइफ में परेशानी थी उनका प्रेम प्रसंग यहाँ पर बढ़ेगा, आय के साधन बढ़ेंगे, विदेशों से लाभ मिलेंगे, फाइनेंशियल स्थिति कोई भी खराब नहीं होगी। लेकिन एक्सीडेंट अगर हो गया ज्यादा बड़ा तो क्या कीजिएगा, और गलती से भी आपकी कुंडली में मंगल खराब पोजीशन पर है, दशा अंतर्दशा भी चल रही है, तो उस समय भी आपके लिए बहुत खराब हो सकता है। या मारक केश की दशा चल रही है, जैसे द्वितीय भाव जो होता है शनि इसमें प्रबल मारक बन जाते हैं, अगर उसकी दशा अंतर्दशा चल रही है, पोजीशन भी गलत है, तो फिर ऐसे कंडीशन में थोड़ी आपको सावधानी बरतनी चाहिए। एक ही उपाय है, इस पॉइंट को अगर आपने सॉल्व कर लिया तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं है कि यातायात करते समय आपको बजरंग बाण का पाठ करके करना है। बजरंग बली को याद करके ही आप यात्रा पर जाइए, नहीं तो लंबी दूरी की यात्रा को आपको टाल देना चाहिए। विदेशों तो विदेशों से वैसे ही लाभ आपको मिलेगा, लेकिन अगर यात्रा करना चाहते हैं तो बहुत सावधानी से कीजिएगा, बहुत दुर्घटना हो सकती है जो भी धनु लग्न वाले जातक हैं, तो थोड़ा सा इसका आप ध्यान दीजिएगा।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।